तो हाई डाइस वेलकम बैक टो अवर यूटूब चैनल एंड वेलकम तू माइ न्यू वीडियो आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं निफ्टी बैंक निफ्टी के उपर कल के एक्सपाईरी के लिए हमारे क्या व्यूज रहेंगे सपोर्ट रजिस्टेंस ले वाले हैं तो अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से कर लो मैं इस चैनल पे निफ्टी बैंक निफ्टी के उपर वीडियो अपलोड कर देती हूं और शेयर मार्केट के रिलेटेट सारे वीडियो न्यूज आपको मेरे चैनल के उप पर मिल जाएगी तो आज ही इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा और बैल नोटिफिकेशन प्रेस करना मत भूलेगा तो वीडियो शुरू करने से पहले एक और इंपॉर्टन बात यहाँ पर यह है कि अगर आप निफ्टी बैंक निफ्टी के लिए एक्स्ट्रा गाइ मिलते हैं आपको स्टॉक्स के उपर इन्वेस्टमेंट के लिए गाइड मिलेगा साथ में लाइव मार्केट में सपोर्ट मिलेगा और एफ नो कॉल्स मिलेंगे निफ्टी बैंक निफ्टी के लिए जहाँ पर फिक्स टॉप लॉस एंड टार्गेट रहेगा अगर आप दे देने के लिए कोई बड़ी बात नहीं है तो आप डिरेक्ली इस यूपी आईडी पे अपना पेमेंट सेंड कीजेगा या फिर ये क्यू आर कोड स्कैन करके पैसे भेज दीजेगा और अपना पेमेंट का स्क्रीन शॉट अलॉंग विद अपना टेलीग्राम नंबर मुझे मेल कर दीजे ताकि मैं आपको मेरे प्रीमियम टेलीग्राम ग्रूप में आड़ कर सकूँ और ये जो टेलीग्राम ग्रूप है ये प्राइवेट नहीं है ये पबलिक है तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो लिंक है उसके त्रू इस टेलीग्राम ग्रूप को वो जॉइन कर लीजेगा ताकि कल की लिए आपको important calls मिल सके तो अभी हम लोग start करते हैं हमारा आज का विडियो निफ्टी के साथ तो निफ्टी के आज की closing कहा पर आई है तो देखे 16,634 के पास निफ्टी आज बंद हुआ है तो आज निफ्टी ने new high किया 16,712 का तो अभी देखिए निफ्टी के लिए important था 500 का level और मैंने कहा था गर निफ्टी 500 के ऊपर sustain कर लेता है तो यहां से निफ्टी हमें definitely 700 के पार जाता हुआ दिखाई दे सकता है यही important बात मैंने कही थी कि 700, 720, 750 यहां पर 700, 750 लेके चलिएगा यहां पर निफ्टी के लिए resistance है तो जब भी market यहां पर आए तो एक cautious view रखिएगा क्योंकि यहां पर एक selling हमें देखने को मिलेगी यह मैंने कल के वीडियो में आपसे कहा था तो आज क्या हुआ तो 16,712 का हाई करके निफ्टी में हमें गिरावट continue होती हुई दिखाई दी और मैंने कल जो बात आपसे कही थी उसके हिसाब से अगर आज आप 700 के उपर भी अपनी selling की position बना लेते तो भी आपका बड़िया profit होता एक और important बात यहाँ पर यह है कि YouTube पे मैंने तीन membership के options आपको दिये हुए जो भी लोगों को F&O calls नहीं चाहिए नहीं चाहिए उनको Nifty Bank Nifty का चार्ट सीखना है या फिर Nifty Bank Nifty के अंदर trade कैसे करे बेसिकली जो लोग सीखने में इंटरेस्टेड है वो हमारी यह membership जॉइन कर सकते है तो देखे तीन membership है फर्स्ट फ्लाटी फर्स्ट 159 की है जहाँ पे आपको stocks मिलेंगे आज भी मैंने community पे कुछ stocks डाले हुए थे उसके पहले भी डाले हुए थे और सारे के सारे stocks अगर आप देखोगे तो profitable में है तो यह आपको 159 में मिलता है सेकेंड membership 599 की है जहाँ पे आपको nifty bank nifty के लिए extra guidance मिलता है expiry के लिए साथ में stocks के उपर आपको videos मिलते हैं educational videos मिलते हैं और कुछ stocks आपको मिलते हैं जो first membership के अंदर मिलते हैं थर्ड membership जो platinum membership है उसमें आपको मेरा personal whatsapp contact मिलता है जहाँ पर live market में मैं आपको support करूंगी साथ में previous day आपको मैं important knowledge दूंगी nifty bank nifty के next day क्या हो सकता है range bound रहेगा या फिर important buy sell levels दूंगी या फिर कौन से range में nifty रह सकता है इसके बारे में आपको यहाँ पर जानकारी मिलेगी तो जो भी लोग सीखने में interested है वो यह membership join कर सकते हो जिनको direct calls चाहिए nifty bank nifty के लिए वो premium group join कर सकते हो तो मैंने दोनों आपको provide कर दिया है क्योंकि बहुत time से बहुत सारे लोग मुझे पूछ रहते कि हमें important calls चाहिए तो क्या करना होगा तो उसके लिए मैंने यह group जो है व और कभी भी मैं close कर सकती हो entry तो जल्दी से अपना premium group जो है हमारा वो join कर लीजेगा तो अभी important levels के उपर आते हैं सीधा तो निफ्टी के अगर कल के range की बात करें तो देखें निफ्टी के लिए important रहेगा 16600 का level अगर निफ्टी 16600 के नीचे open होता है और इसके नीचे ही trade करत है साड़े 10 बचे तक तो यहां से निफ्टी हमें और downside के लिए जाता हुआ दिखेगा कहा तक 500 and 550 के zone में 500 के पास important support बना हुआ है तो 500 के पास से हमें एक bounce back भी देखने को मिल सकता है निफ्टी के अंदर तो निफ्टी के लिए important support है 16500 का if निफ्टी breaks 16600 लेवल तो यहां से निफ्टी हमें 100 points downside के लिए जाता हुआ दिखेगा और 500 के यहां से हमें एक bounce back भी देखने को मिल सकता है अब side की बात करें तो देखे अगर निफ्टी 16600 के above stable होता है या फिर इससे उपर open होता है और इसके उपर ही trade करता है तो यहां से कि हमें 16,710 और 750 के तरफ बढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है तो यह निफ्टी के लिए important support resistance के level से जो आपको आपके चार्ट के उपर mark करने हैं ताकि आपको trading के वक्त helpful हो सके तो यह levels आपको कल के session के लिए important है तो अपने चार्ट के उपर यह mark कीजेगा और इन support resistance के लिए resistance के उपर ही अगर आप trade करोगे ना तो आपको बढ़िया profit होगा कल भी मैंने कहा था 700 के पास resistance है यहां से एक बारी गिरावट दिखेगी तो थोड़ा कॉशिसली ट्रेड कीजेगा और वैसे ही हमें आज देखने को मिला तो अभी अगर option chain data के उपर नजर डाले एक बार निफ्टी के तो देखे कल के expiry का option chain data है मेरे सामने तो अगर देखे तो call side में दो levels 16700-800 यही पर हमें सबसे जादा open interest and writing हुई दिखाई दे रही है और मैं मैंने पहले भी कहा हुआ है कि निफ्टी के लिए upside के लिए यह resistance zone बन चुका है और अगर फिर से निफ्टी 16700 को पार करता है तो 75780 के पास निफ्टी को resistance face होगा वही downside की बात करें तो downside के लिए highest open interest दो level के उपर है 500 and 600 जो कि मैंने chart के उपर आपको बता दिया था और सबसे जादा put writing भी देखे तो 600 के उपर बनी हुई है तो अगर निफ्टी 600 का level कल hold रखता है तो यहां से 700 750 के zone में निफ्टी हमें definitely जाता हुआ दिखाई दे सकता है तो अभी option chain data भी हमने देख लिया है और important support resistance के levels भी देख लिए हैं निफ्टी के लिए तो अभी बात करते हैं bank nifty के उपर तो bank nifty का one day candlestick pattern chart है मेरे सामने और nifty bank भी आज अच्छा खासा बंद हुआ है और 35,586 के पास closing आई है आज nifty bank ने try तो किया 36,000 के उपर जाने के लिए लेकिन नहीं हो पाया opening बढ़िया थी और वहां से 35,910 का high भी किया था लेकिन उसके उपर नहीं जा पाया तो बारा बजे के बाद एक range में फसा हुआ दिखाई दिया और मैंने premium ग्रूप और platinum ग्रूप में भी डाला था कि 35,500 का level important रहेगा अगर यह level break होगा तो यहां से हमें एक selling pressure जो है वो nifty bank के अंदर देखने को मिल सकता है तो कल के लिए यह level important रहेगा अगर 35,500 break होता है तो यहां से intense selling pressure हम लोग देखेंगे nifty bank के अंदर जो nifty bank को 35,300 350 के तरफ लेके जाएगा वही upside की बात करें तो जब तक nifty bank 35,000 850 के अबाव stable नहीं होता है 30 से 40 minute के लिए तब तक nifty bank के अंदर strength नहीं दिखेगी तो nifty bank का अगर option chain data देखें कल के expiry का तो nifty bank का अगर option chain data देखें तो highest writing कहां पर है तो देखे 35,600 से लेके 36,000 के उपर हमें call side में writing दिख रही है वही अगर 35,500 के support के उपर देखें तो put side में 80,000 का open interest है सामने 63,000 का है वही call writing 22,000 की हुई है लेकिन put writing अगर देखें तो 10,000 की हुई है तो अगर कल यहां पर positions add होती है और nifty bank 35,500 के उपर sustain होता है तो एक बारी फिर से nifty bank try करेगा 36,000 के उपर जाने के लिए अगर आप देख रहे हो कि यहां से positions की exit हो रही है और down side के लिए position जा रही है तो यहां पे हमें थोड़ा cautious रहना होगा क्योंकि nifty bank 35,500 के नीचे अगर फिसल जाता है तो 200-300 points की गिरावट हमें और देखने को मिल सकती है तो नifty bank के लिए option chain data देख लिया है चलते हैं चार्ट के उपर nifty bank के तो nifty bank का one day candlestick pattern chart है और डेली चार्ट के उपर फिलाल एक negative candle nifty bank ने form की है तो अभी यहां से आगे की बात करें तो देखिए first important support रहेगा जैसे मैंने कहा हुआ है 35,000 510 का level अगर यह break होगा तो 35,000 350 के अपने next important support के तरफ nifty bank अमें पढ़ता हुआ दिखाई दे सकता है वही अगर यह support भी नहीं hold होता है तो 35,000 210 का next important support रहेगा अप site की बात करें तो upside के लिए first resistance 35,000 750 का level रहेगा अगर nifty bank आप देख रहे हो 750 के above 30 से 40 minute के लिए trade करता है तो यहां से nifty bank हमें 35,000 890 and 36,000 50 के तरफ अपना move देता हुआ दिखाई दे सकता है तो यह important support और resistance के levels है nifty bank के लिए तो जो भी levels बताएं है अपने chart के उपर mark कीजएगा आपको trading के वक्त definitely helpful होगा और कुछे भी route रहेगा तो आप मुझे पूछ सकते हो मैं आपको answer कर दूँगी तो अभी आज के लिए इस वीडियो के लिए बस इतना ही था अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो एक लाइक जरूर कर देना वीडियो अगर बहुत जदा अच्छा लगा है तो शेर कर देना अपने friends, family के साथ जिनको भी ये वीडियो useful है उन सब के साथ इस वीडियो को जरूर शेर करना और उन सब को कहना इस चैनल को subscribe करने के लिए so thank you very much for watching this video मैं मिलूंगी आपसे next video में till then bye bye take care and trade carefully